आज के टॉपिक में हम बात करेंगे ब्रेकिंग ऑफ बैड हैबिट्स। इसका मतलब होता है कि जो हमारी बुरी आदतें हैं हम उनको कैसे ख़त्म करें या फिर हम उनको कैसे छुड़ाएं। फर्स्टली हम इस टॉपिक में बात करेंगे removing of rewards. Removing of rewards का मतलब होता है कि जो हमें रिवॉर्ड मिलते हैं हमसे वो ले लिए जाते हैं या फिर वो हमसे हटा दिए जाते हैं। तो रिमूविंग ऑफ रिवॉर्ड का मतलब होता है कि कोई जो रिवॉर्ड हमें मिला है वो हमसे ले लिया गया है। इस, इसको हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे कि कोई एक बच्चा है, वो कंटिन्यूसली एक क्लास में फर्स्ट रैंक ला रहा है एंड किसी आ, कारण की वजह से या फिर जो बच, बच्चों की जो पीयर प्रेशर होते हैं या फिर बच्चों के साथ में उसका अटेंशन ज़्यादा बढ़ जाता है तो उसका पढ़ाई में ध्यान नहीं लगता है, तो वो जो उसकी कंसिस्टेंसी होती है फर्स्ट आने की वो धीरे धीरे लो होने लगती है। जो क्लास में उसकी परफॉर्मेंस है वो लो होने लगती है। तो जो उसकी जो फर्स्ट आने की फर्स्ट आता रहता है या, या जो उसकी फर्स्ट रैंक रहती है कंसिस्टेंसी वो नहीं आ पाती है। तो टीचर्स उसे मोटिवेट करने के लिए या फिर उसको समझाने के लिए कि बेटा आप बैड हैबिट में जा, मतलब आप गलत रास्ते पे जा रहे हो, तो उससे वो जो उसको रिवॉर्ड पहले के मिले हुए हैं वो ले लेते हैं, ताकि इससे क्या होता है कि वो बच्चा समझ जाता है कि मेरी जो कंपनी है वो बैड कंपनी है एंड मुझे वो कंपनी चेंज करना चाहिए, मतलब अपने जो उनके फ्रेंड का सर्कल है वो चेंज करना चाहिए। तो इससे वो टीचर जो टीचर हैं वो जो रिवॉर्ड्स ले लेते हैं, तो इसका मतलब होता है removing of reward. Removing of reward से हम ये समझाना चाहते हैं कि कोई भी जो बंदा है या फिर कोई जो पर्सन है उसे एंकरेज करने के लिए, अच्छे रास्ते पे लाने के लिए जो पिछले उसे रिवॉर्ड मिले हुए होते हैं वो उससे ले लिए जाते हैं, ताकि उसे ये एहसास हो सके हो सके कि वो अब गलत संगति में है या फिर गलत रास्ते पर चल रहा है, जिससे वो हटकर फिर से वापस अच्छे रास्ते पर आ जाए। आगे हम बात करेंगे पनिशमेंट के बारे में। पनिशमेंट का मतलब होता है कि सज़ा के थ्रू हम किसी किसी भी चीज़ को या फिर किसी भी प, मतलब आ, किसी भी पर्सन को ये समझाते हैं कि क्या गुड है क्या बैड है। इसमें हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं कि एक बच्चा है वो डेली अपना होमवर्क करके नहीं लाता है एंड जो टीचर है वो रेगुलर उसे क्लास से बाहर कर देती है। तो बच्चे को क्या है कि वो रेगुलर बाहर हो रहा है तो उसकी हैबिट हो जाती है कि कोई बात नहीं, मैं होमवर्क नहीं करता हूँ तो टीचर मुझे क्लास से ही तो निकाल देती है। तो इसमें क्या होता है कि इसमें बच्चे का बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है एंड एक जो उसकी हैबिट पड़ जाती है वो एक बैड हैबिट में आ जाती है। तो टीचर उसे एक पनिशमेंट के थ्रू ये समझाना चाहती है कि उस लड़के का आ, पनिशमेंट के हो गया। इसे हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे कि बच्चे जो होते हैं आ, उनके जो पेरेंट्स होते हैं या फिर टीचर्स होते हैं, जब वो गलत रास्ते पर चले जाते हैं, बच्चे जब घर में रहते हैं तो पेरेंट्स जो उनका प्लेइंग टाइम होता है या फिर जो आ, उनके एंजॉयमेंट का टाइम होता है, तो वो जब बैड हैबिट्स में चले जाते हैं या फिर गलत रास्ते पर चले जाते हैं तो पेरेंट्स क्या करते हैं कि जो उनके एंजॉयमेंट का टाइम होता है उसको स्किप कर देते हैं। इससे क्या होता है कि बच्चे को समझ में आ जाता है कि आ, मेरे को पनिशमेंट मिल रही है एंड फिर पेरेंट्स उसको समझाते हैं कि आ, बेटा ये गलत है या फिर ये बुरी आदत है आपकी। ऐसे ही स्कूल्स में क्या होता है कि जब बच्चा होमवर्क करके नहीं जाता है तो टीचर्स उसे क्लास से बाहर कर देते हैं या फिर उसको पनिश करते हैं। तो ये है Breaking of Bad Habits में पनिशमेंट के बारे में। आ, अब हम बात करेंगे learning to differentiate bad and good habits. इसमें क्या होता है कि एक पर्सन होता है जिसे ये पता ही नहीं होता है कि जो उसकी हैबिट्स हैं वो बैड हैबिट है या फिर गुड हैबिट है। इसमें क्या होता है कि आ, जो पर्सन है जिसे समझ में नहीं आता है कि उसकी हैबिट गुड हैबिट है या फिर बैड, तो वो एक काउंसलर के पास जाता है, काउंसलर के पास जाता है ये समझने के लिए कि मैं गलत रास्ते पर जा रहा हूँ या फिर आ, सही रास्ते पर जा रहा हूँ। तो वो काउंसलर उसे बताता है या फिर गाइडेंस जिससे वो ले रहा है वो उसको गाइड करता है कि आप सही रास्ते पर जा रहे हो या फिर गलत रास्ते पर जा रहे हो। आगे हम बात करेंगे कंपनी ऑफ गुड फ्रेंड्स। इसमें क्या होता है कि जो हमारे फ्रेंड सर्कल होते हैं या फिर हमारे जो पीयर्स होते हैं वो जो आ, वो अगर अच्छे हैं तो हम उनके साथ साथ जो हम रहते हैं तो हम आ, अच्छे रास्ते पर चलते रहते हैं। एंड जो हमारे पीयर्स होते हैं या फिर जो हमारे फ्रेंड्स होते हैं अगर वो गलत रास्ते पर जा रहे हैं तो हम उनके आ, उनके साथ रहते हैं तो हम भी उनके साथ गलत रास्ते पर जा सकते हैं। तो इससे क्या समझते हैं हम कि हमारे जो फ्रेंड्स सर्कल हैं वो गुड फ्रेंड्स होना चाहिए। आगे हम बात करेंगे गुड मॉडल्स। इससे हम समझते हैं कि जो जैसे कि कोई पर्सन है, मतलब हर पर्सन के अपने अपने आइडल होते हैं, जैसे कि अपने अपने रोल मॉडल होते हैं कि हम किसी को फॉलो करते हैं। तो इसमें क्या होता है कि हमारी जो हैबिट्स हैं, हैबिट्स हम जो हमारे रोल मॉडल हैं हम उन्हीं पर डिपेंड करते हैं। जैसे कि हर व्यक्ति का एक रोल मॉडल होता है, जैसे कि उसने किसी एक्टर को या फिर एक्ट्रेस को अपना रोल मॉडल बनाया है तो वो उसको परसीव करता रहता है एंड उसकी good things and bad things सीखता रहता है। तो इससे क्या होता है कि जो पर्सन है उसकी जो बैड हैबिट्स छुड़वाते हैं हम लोग, तो उसको एक गुड रोल मॉडल की ज़रूरत होती है। आज के टॉपिक में हमने बात की थी ब्रेकिंग ऑफ Bad Habits के बारे में, जिसमें हमने रिवो आज के टॉपिक में हमने बात की थी ब्रेकिंग ऑफ Bad Habits के बारे में, जिसमें पढ़ा था हमने removing of rewards, punishment, learning to differentiate bad and good habit, and आगे देखा था company of good friends and good models. I hope आज की क्लास आपको समझ में आई होगी। अगर इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। Thank you.